दोस्तों राजस्तान के अंदर सच्चिन पाइलट का कद लगातार बढ़ रहा है ना केवल राजस्तान बलकि दूसरे राजियो में पी सच्चिन पाइलट को कॉंग्रेस से जम कर मोका दे रही है और यह संदेश है असोग गहलोत के लिए कि सच्चीन पाइलट किसी से कम नहीं है दरसल कॉंग्रेस आला कमान ने राजस्तान के पूर्वे डिप्टी सियम सच्चीन पाइलट को गुजरात चुनाओं में श्टार प्रचारक का जिन्मा सोंपा है पाइलट गहलोत के गुजरात दोरे से लोडते ही 31 सक्टूमबर हो गुजरात के चुनाओं दोरे पर रहेंगे पाइलट यहां एक के बाद एक कुल चार जनसबाओं को संभोधित करेंगे इसके उपरांत वे परिवर्तन संकल्प यात्रा को हरी जन्डी दिखा कर रबाना भी करेंगे कार्यकरम के मुताबिक शचिन पाइलट 31 सक्टूमबर को गुजरात के खेडा के फगवल में सुबे 10.30 बजे पहली जनसबाओं को शंभोधित करेंगे इसके बाद परिवर्तन संकल्प यात्रा को हरी जन्डी दिखाएंगे इसके बाद राजकोट के वीरपूर में साड़े 11 बजे उनकी स्वागत में कार्यकरम रखा गया है जहां से पाइलट गुजरात के माही शागर जिले के लोना वाला में 12 बज कर 15 मिनट पर और शंतर रामपूर में जनसबाओं को शंभोधित करेंगे सचीन पाइलट चोथी वे आखिरी जनसबाद दावोध में शाम साड़े 4 बजे करेंगे ऐसे मैं कॉंग्रेस आला कमान ने सचीन पाइलट को हिमाचल चुनाव में भी परियवेक्षक बना रखा है जिस परकार से कॉंग्रेस आला कमान सचीन पाइलट को मोके पर मोके दे रही है कही ना कही असो गहलोत के लिए खुले तोर पर संदेश है कि सच्चिन पाइलट की पार्टी के अंदर कद बड़ी है आपका इस कबर पर क्या कहना है कमेंट सेक्शन में जरूर बताए धनिवाद